इस वीडियो में जो चैप्टर अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं that is e business. तो e business का सबसे पहले हमको मीनिंग स्टडी करना होगा, फिर ये डिलीवरी मैकेनिज्म क्या है, पेमेंट मैकेनिज्म क्या है, e commerce का क्या मीनिंग है, फिर e business का क्या स्कोप है, ये हमको स्टडी करना होगा। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि e business का क्या मीनिंग है। business के अंदर रियलिटी में दो टाइप की एक्टिविटीज आती हैं। फर्स्ट पार्ट मैं इसको इंडस्ट्री का नेम दे सकता हूं, सेकंड पार्ट Commerce. अब इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज भी होती होंगी और कॉमर्शियल एक्टिविटीज भी होती होंगी। तो इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज और कॉमर्शियल एक्टिविटीज, अगर ये सारी एक्टिविटीज हम इंटरनेट के थ्रू करें तो मैं इसको e business का नाम दे सकता हूं। यस, क्योंकि e business को फुल फॉर्म में हम क्या कह सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक business. जो business हम इंटरनेट के थ्रू कर रहे हैं, कंप्यूटर की हेल्प लेके कर रहे हैं, that is electronic business. Electronic business के अंदर क्या होता है, डिलीवरी कैसे होती है, हम लोगों को प्रोडक्ट कैसे पहुंचाते हैं, हमें प्रोडक्ट कैसे मिलता है। तो डिलीवरी मैकेनिज्म के अंदर दो टॉपिक हैं। या तो डिलीवरी हमको इमीडिएटली मिल जाती है। फॉर एग्जांपल मान लीजिए मुझे कोई टिकट्स बुक करानी है, तो मैं क्या करूंगा, घर पे बैठे बैठे इंटरनेट की हेल्प लेकर पेमेंट करूंगा और मेरी एयर टिकट्स बुक हो जाएंगी, फ्लाइट की टिकट मेरी बुक हो जाएंगी। मुझे कोई होटल की बुकिंग करनी है तो मैं क्या करूंगा, घर पे बैठे बैठे होटल की वेबसाइट पे जाऊंगा या कोई इंटरनेट बैंकिंग करूंगा, कुछ भी करूंगा, होटल के अंदर मेरी रूम्स को मैं बुक कर लूंगा। मैंने पेमेंट की और मेरे रूम बुक हो गए और मेरे पास पेमेंट कंफर्मेशन का वहीं पे रिपोर्ट भी आ गया। मान लो मैंने कोई सॉफ्टवेयर खरीदना है, मुझे कोई सॉफ्टवेयर खरीदना है तो मैं क्या करूंगा, ऑनलाइन पेमेंट करूंगा, सॉफ्टवेयर मेरे कंप्यूटर में, मेरे लैपटॉप में आ जाएगा। तो मैं ये डिलीवरी इमीडिएटली कह सकता हूं कि ये प्रोडक्ट, ये सर्विस मेरे पास तुरंत आ गई है। पर मान लीजिए आपने कोई कार खरीदनी है, कोई गाड़ी खरीदनी है, कोई मकान खरीदना है, तो क्या आपको लगता है कि आप इसकी ऑनलाइन पेमेंट करोगे और ये मकान या घर या कार आपको हाथों हाथ मिल जाएगा? नहीं, आपको ये प्रोडक्ट, ये सर्विस मिलने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो डिलीवरी मैकेनिज्म दो टाइप का हुआ, कुछ प्रोडक्ट, कुछ सर्विसेज आपको इमीडिएटली मिल जाती हैं और कुछ कुछ वक्त के बाद। फिर बात आती है कि पेमेंट मैकेनिज्म क्या है। सिंपल सी बात है, e business के अंदर अगर हम पेमेंट ऑनलाइन करते हैं तो हम इसको कह सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर, क्योंकि हम अपनी पेमेंट इंटरनेट के थ्रू ट्रांसफर करेंगे, जिसमें हमें अपने डेबिट या क्रेडिट कार्ड का यूज करना पड़ सकता है, मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग कह सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, पैसा आपके अकाउंट में से कट जाता है और सामने वाले के अकाउंट में जाकर जमा हो जाता है। तो मैं कह सकता हूं पेमेंट मैकेनिज्म भी बिल्कुल सिंपल है। तो पेमेंट मैकेनिज्म के थ्रू क्या होता है, घर पे बैठे बैठे कहीं से भी कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हो, पेमेंट कर सकते हो। अब बात आती है कि ये e commerce का मीनिंग क्या है। E commerce का मीनिंग समझने से पहले हम ये वाली टर्म समझ लेते हैं।
Business को रियलिटी में हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, जिसमें फर्स्ट पार्ट है इंडस्ट्री, सेकंड पार्ट है Commerce. इंडस्ट्री रियलिटी में क्या होती है? इंडस्ट्री के अंदर हम प्रोडक्शन एक्टिविटी करते हैं, प्रोडक्शन करते हैं, ये प्रोडक्शन से रिलेटेड एक्टिविटीज करते हैं, तो उसको मैं इंडस्ट्री का नेम दे सकता हूं। सेकंड business का पार्ट कौन सा है? Commerce. Commerce को हम फर्दर टू पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट पार्ट इज ट्रेड और सेकंड पार्ट क्या है जो ट्रेड में हेल्प करेगा। अब हम ये जान लेते हैं कि ट्रेड क्या होता है। ट्रेड के अंदर बाइंग या सेलिंग आता है, खरीदना बेचना, ये सारी एक्टिविटीज, हम इन एक्टिविटीज को ट्रेड कह सकते हैं। अब खरीदने बेचने के अंदर कौन-कौन सी एक्टिविटीज हमारी हेल्प करती होंगी? For example part number one transportation, transportation की सर्विसेज, वेयर हाउसिंग की, कम्युनिकेशन की, ये सारी एक्टिविटीज हमारे ट्रेड में हमको हेल्प करती हैं। हालांकि ये Commerce का टॉपिक हम यूनिट नंबर 1.2 में स्टडी कर चुके हैं, तो आप यूनिट 1.2 के अंदर जाकर इसकी और डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। तो Commerce की जितनी भी एक्टिविटीज हो गई, फॉर एग्जांपल मुझे किसी प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन लेनी है, मुझे किसी को प्रोडक्ट पहुंचाना है, मुझे किसी से ऑनलाइन पेमेंट लेनी है, या मेरे को प्रोडक्ट का ऑर्डर देना है या प्रोडक्ट का ऑर्डर लेना है, तो ये सारी एक्टिविटीज अगर हम इंटरनेट के थ्रू करते हैं तो इन सारी एक्टिविटीज को मैं कह दूंगा electronic commerce, e commerce. Commerce की अगर सारी एक्टिविटीज मैं ऑनलाइन कर रहा हूं, इंटरनेट की हेल्प से कर रहा हूं, तो उसको मैं इलेक्ट्रॉनिक Commerce का नेम दे सकता हूं। आपको एक टॉपिक और भी स्टडी करने को मिलेगा, e commerce और e business दोनों में क्या डिफरेंस है। ध्यान से देखो, Commerce business का एक हिस्सा है, एक पार्ट है। तो रियलिटी में जो e business वाली टर्म है ना, ये e commerce से बड़ी है, क्योंकि e business के अंदर ये दोनों टॉपिक आ गए, जबकि e commerce खुद e business का एक हिस्सा है। तो टॉपिक छोटा सा है, वो भी आप स्टडी करके देखिएगा। अब हम चल रहे हैं कि हमारा जो e commerce है उसका क्या मीनिंग है। मीनिंग मैंने आपको अभी समझा दिया है। अगर हम सारी कॉमर्शियल एक्टिविटीज इंटरनेट के थ्रू कर रहे हैं तो उसको हम e commerce का नाम दे सकते हैं। E commerce के अंदर कौन-कौन सी एक्टिविटीज हो सकती हैं? प्रोडक्ट की आपको इंफॉर्मेशन लेनी है तो इसको आप e commerce कह सकते हो। आपने ऑर्डर लेना है, ऑर्डर देना है, या डिलीवरी पहुंचानी है, या किसी से डिलीवरी आपने रिसीव की है, या आपने किसी को पेमेंट दी है या ली है प्रोडक्ट को लेकर, तो उसको हम e commerce का नेम दे सकते हैं। अब बात आती है कि ये e business जो चैप्टर हमारा चल रहा है e business, इसका स्कोप क्या है, क्या स्कोप है इसका, क्या क्षेत्र है। तो इसमें हमें चार छोटे-छोटे टॉपिक स्टडी करने होंगे। e business में हमको चार टॉपिक स्टडी करने होंगे। पहला टॉपिक क्या है? B to B commerce. B to B, इसमें पहले बी का मतलब भी business है, दूसरे बी का मतलब भी business है। मतलब जब दो business आपस में लेन देन करते हैं तो मैं उसको business टू business Commerce कह सकता हूं। पर ये ट्रांजैक्शंस करने के लिए इंटरनेट की हेल्प ले रहे हैं, इंटरनेट की हेल्प ले रहे हैं, तो मैं इसको business टू business Commerce कह सकता हूं। पहला business मान लो कच्चा माल बनाता है, दूसरा business मान लो और किसी का है, उसको वही कच्चा माल प्रोडक्शन में यूज करना है। तो ये दोनों business क्या करेंगे, आपस में लेन देन करेंगे। पहले वाला business दूसरे वाले business को प्रोडक्ट सेल कर देगा, दूसरे वाला उसको खरीद लेगा। तो जब दो बिजनेसेस, जब दो business आपस में लेन देन करते हैं तो उसको हम business टू business Commerce कह सकते हैं। आगे है हमारा business to customer commerce. Business to customer commerce. मान लो एक पर्सन ने किसी कंपनी को मोबाइल ऑर्डर दिया, अब उसने मोबाइल खुद यूज करना होगा, तो मोबाइल जिसने खरीदा है तो वो कस्टमर हुआ। तो एक कस्टमर ने कॉन्टेक्ट किसको किया, business को किया, एक कंपनी को किया, एक फर्म को किया। तो ये जो ट्रांजैक्शन हुई है एक कस्टमर और एक business के बीच में हुई है, तो इसको हम business टू कस्टमर Commerce कह सकते हैं। अब इसमें एक कस्टमर क्या कर सकता है, प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकता है, ऑर्डर दे सकता है, पेमेंट दे सकता है, प्रोडक्ट रिसीव कर सकता है। तो जब ट्रांजैक्शन एक business और कस्टमर के बीच में हुई है तो इसको हम बी टू सी Commerce कह सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा intra B commerce. Intra B commerce को आप थोड़ा ध्यान से समझिएगा। अब एक business है, इस business के अंदर काफी सारे डिपार्टमेंट होते हैं, production department, purchase department, marketing department, finance department. अब एक ही business के डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स अगर आपस में कुछ लेन देन करते हैं, कुछ इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, तो हम उसको इंट्रा बी Commerce का नेम दे सकते हैं। यस, ध्यान से समझिएगा। पहले वाले टॉपिक में तो क्या था, दो business आपस में ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, पर यहां पर मैं आपको क्या बता रहा हूं, टॉपिक नंबर थ्री, एक ही business के अंदर डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स आपस में लेन देन कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं, तो इसको हम इंट्रा बी ट्रांजैक्शन या इंट्रा बी Commerce कह सकते हैं। फॉर एग्जांपल, मार्केटिंग डिपार्टमेंट ने प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को बताया कि आपको इस डिजाइन का प्रोडक्ट बनाना है, तो डेफिनेटली ये दोनों आपस में बातचीत करेंगे, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, मार्केटिंग डिपार्टमेंट। तो जब डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स आपस में बात कर रहे हैं तो इसको हम इंट्रा बी Commerce कह सकते हैं। लास्ट है हमारे पास कस्टमर टू कस्टमर Commerce. अब कस्टमर टू कस्टमर Commerce के अंदर हमारे पास कोई भी business नहीं है, मतलब दो business आपस में लेन देन नहीं कर रहे, एक business कस्टमर से भी लेन देन नहीं कर रहा, लेन देन करने वाले दोनों के दोनों कस्टमर है। फॉर एग्जांपल, मेरे पास कोई पुराना मोबाइल है, मेरे पास कोई पुराना मोबाइल है, मैं बेचना चाहता हूं, खरीदेगा कौन? कोई कस्टमर ही खरीदेगा। तो ये ट्रांजैक्शन दो कस्टमर के बीच में होने वाली है। आजकल ये ट्रांजैक्शन आपको पता है कि ऑनलाइन भी होने लगी है। एक वेबसाइट है जैसे OLX, OLX पे क्या करते हैं, एक कस्टमर एक अपना प्रोडक्ट बेचने के लिए पुराना प्रोडक्ट वहां पर डाल देता है कि मेरे पास ये प्रोडक्ट है, मैं इसको सेल करना चाहता हूं, ये सेकंड हैंड है, इसका टाइम पीरियड इतना हो चुका है, इसकी इतनी वारंटी पड़ी है, ये प्राइस में पे मैं इसको सेल करूंगा। दूसरा कस्टमर भी OLX पे है, वो उस प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन लेता है, उसको भी पुराना प्रोडक्ट चाहिए, तो क्या करेगा, दोनों आपस में लेन देन करेंगे। तो ये दोनों के दोनों ट्रांजैक्शन किसके बीच में हुई, दोनों कस्टमर्स के बीच में हुई, क्योंकि दोनों का कोई रियलिटी में उस प्रोडक्ट को लेकर business नहीं है, दोनों कस्टमर्स का इस प्रोडक्ट को लेकर कोई business नहीं है, उसको अपना पुराना प्रोडक्ट बेचना था और उसको पुराना प्रोडक्ट खरीदना था। तो सिंपल सी बात, जब जब एक ट्रांजैक्शन दो कस्टमर्स के बीच में होती है तो हम उसको कस्टमर टू कस्टमर Commerce भी कह सकते हैं। तो ये हमारा e business का फर्स्ट वीडियो कंप्लीट हो चुका है।